दोस्तों, Sehat Yug चैनल के माध्यम से मैं आप तक ह्यूमन और भेंट में होने वाली बीमारी का रोकथाम, आने वाला समस्या, उसका प्राथमिक उपचार का एक से बढ़कर एक जानकारी आप तक पहुंचाने का कोशिश करता रहूंगा। चूंकि मानव और पशु में अन्योन्याश्रय संबंध है, इसीलिए दोनों ही जानकारी जरूरी है। आज का टॉपिक है acidity. जी हाँ दोस्तों, ये acidity शब्द सुनने में जितना सरल लगता है, यह उतना ही ज़्यादा जानलेवा भी है। अगर किसी के पेट में काफ़ी हवा भर गया हो और समय से उसका उपचार और इलाज नहीं हुआ हो तो उस पेशेंट की जानें भी जा सकती है। दोस्तों, आपको बता दूं कि acidity गैस पेट में बनती है और पेट ही सारी बीमारी का जड़ भी है। जितने भी रोग शरीर में फैलते हैं वह पेट से ही होते हैं। और थोड़ा खाने पर ध्यान रखें, घर का भोजन ही खाएं तो उससे पेट आपका ठीक रह सकता है। ध्यान रहे कि तला भुना भोजन ज़्यादा ना हो। ज़्यादा तला भुना भोजन को हमारा पेट, हमारा लीवर पचाने में सक्षम नहीं हो पाता। और जब आप बाजार का भोजन करते हैं तो उसकी शुद्धता की तो कोई गारंटी है ही नहीं, और तला भुना तेलपक ज़्यादा होता है जो आपके पाचन तंत्र को ठीक रूप से कार्य करने नहीं देता, और यह भोजन पॉइजन का रूप लेकर शरीर को भारी रोगग्रस्त कर देती है, जिससे शरीर को भारी क्षति पहुंचती है। इसीलिए अगर आप मार्केट का खाना खाने से बचते हैं तो आप हद तक अपने शरीर का ध्यान रख सकेंगे। अगर आप प्रातः उठकर भर पेट गर्म सुसुम पानी पीकर 10 कदम टहलकर शौच जाते हैं तो आपका पेट अच्छी तरह से साफ हो जाएगी। अगर पेट साफ होने में कुछ कमी बुझा रहा हो तो एक ग्लास सुसुम पानी में थोड़ा मात्रा में नमक और 5 से 10 बूंद नींबू निचोड़ कर पी लें, फिर 10 कदम चलें। इससे पेट की सफाई हो जाती है, आपके पेट में गैस नहीं बनेगी। अगर आप महीना में एक दिन एकादशी व्रत करें और वो भी अगर बिना अन्न जल का फास्टिंग करते हैं, यानी उस दिन 24 घंटे बिना अन्न और बिना जल का रहें, अपने पेट को, अपने मशीन को पूरे रेस्ट देकर सुबह प्रातः जगकर एक लीटर सुसुम जल में एक नींबू निचोड़कर मात्रा से सेंधा नमक मिलाकर पीने के बाद 10 कदम चलने पर शौच जब बुझाने लगे तो शौच चले जाएं। तब तक गर्म पानी थोड़ा थोड़ा पीते रहें जब तक कि काला काला मल निकलना बंद होकर साफ पानी ना आने लगे। उसके बाद आप सॉफ्ट फल खाकर, केला खाकर आप अपना फास्टिंग तोड़ें। और भोजन में खिचड़ी, वो भी चावल, मूंग, मटर, चना, सहजन का पत्ता, पौरख का पत्ता, साग, टमाटर, कद्दू, झींगा, पपीता, बंधा गोभी, आलू और पालक डालकर भोजन तैयार करें और उसे गर्म गर्म खा लें। ऊपर से थोड़ा दही शक्कर के साथ खा लें। भोजन के बाद आप एक सेब खा लें, आपका पेट स्वच्छ हो जाएगा, आपको acidity परेशान नहीं करेगा।
दोस्तों, इसके साथ साथ योग को ना छोड़ें, प्रतिदिन योग करें। इस प्रकार आप अपने शरीर को बीमारी से रहित कर सकते हैं, आपका शरीर सुंदर दिखेगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में acidity से बचाव का तरीका बताया जो आपके जीवन को हमेशा ही स्वस्थ बनाए रखने में सहायता करेगा। अगर आपको acidity का और भी उपचार जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और जिस किसी भी आदमी को acidity हो उसे ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।